यूपी और उत्राखन की खबरों के लिए एबेपी गंगा को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दमाएं पापा उस पापी को मत छोड़ना जिसने मुझे मारने के लिए मरने के लिए मजबूर किया उस दरिंदे को मत छोड़ना जिसकी वजह से मेरे जिन्दगी खराब हो गई ये आवाज आ रही है रानी के शहर जहांसी से जहां एक बेटी ने मौत को गले लगा लिया उसने एक शैतान की वज़े से जहर खाकर अपनी जान दे दी लेकिन जाते जाते वो मांग रही है मौत के बाद बदला पापा हमारी मौत का बदला आकाश और उनके घरवालों से लेना तब ही हमारी आपमा को शांती मिलेगी मौत के बाद बदले की मांग ये गोहार है उस पेटी की जिसने चिर्खानी से तंगा कर मौत को गले लगा लिया और एक दरिंदे की वज़े से दुनिया को अलविदा कह दिया पापा मम्मी हमें माफ कर देना हम आत्मत्या कर रहे हैं हमारी मौत का कारण सिर्फ आकाश और उनके घरवाले हैं हमारी मौत खाली मत जाने देना यह आवाज काल्पनिक है लेकिन इन शब्दों में छिपा हुआ दर्द हकीकत है जहासी की बिटिया का जो उसने मौत को गले लगाने से पहले सहा था और सहे थे उस दरिंदे के दिये जख्व जो उसकी आपरू पर दिये गर थे दिमाग को सर्ण कर देने वाली ये कहानी है रानी के शहर जहासी की जहाएक बेटी को इतना सताया गया कि उसको जिंदगी से नफरत हो गया और मौत बेहतर लगने लगए यही वज़े है कि एरच में छेड़ छार से तंगा कर एक चात्रा ने जहर खाकर अपनी जान देगी फले ही उस बेटी ने जहर खाया हो लेकिन जाते जाते वो बेटी अपने जखमों को इस लेटर के जरिये बया करके कई है जिसके जरिये उसने अपने घरवालों से बदला लेने की मांग की है और आरोपी के खिलाब सख्त कार्रवाई की बात करें आईए पहले उस बेटी के आखरी मांग को सुने पापा मम्मी हमें माफ कर देना हम आत्म हत्या कर रहे हैं हमारी मौध का कारण सिर्फ आकाश और उनके घरवाले हैं हमारी मौध को खाली मत जाने देना भगवान करे कि हमें हर जन्म में तुम जैसे मम्मी पापा मिले नाना जी कभी मुझे भूलना मत पापा मम्मी तुम्हें हमारी कसम है अपने आप को सम्हाल लेना और हमारी मौत का बदला लेना हम चाहते थे कि हम आपका सिर गर्व से उचा करें हम ये नहीं चाहते थे कि हमारे बाप दादा का सिर जोगे हम पापा की तरहा बात को सेहन नहीं करते हैं हम इज़त पर कोई सवाल नहीं आने देंगे पापा हमारी मौद का बदला आकाश और उनके घरवानों से लिए तभी हमारी आत्मा को शांती नहीं एक तरफ पूरे प्रदेश में महिलाओं की सशक्ती करण के लिए मिशन शक्ती चलाया जा रहा है तो दूसरी करण सामने आई है एक बेटी के साथ दरिंदिगी की एक कहानी और अब पुलिस भी आरोपी को खोजने में जुट करें परिवार वालों का कहना है पडोसी के रहने वाले आकाश के द्वारा बच्ची के साथ छेटानी की गई है bonito बच्ची के चलते बच्ची ने सारे हैं सौल सभार जो बैसे हजानी जब वालों के पुझाये साथ पूस्ताष की है मैं क्यूसजा आश है फरा वसको पकडर नहीं तो तीम अलग लग वगसी प्रतिक किये गया परिवार वालों को कहना है कि लड़की की इज़त के मारे बिज़ती नहीं हो जाए इसके धरके चलते कभी पुलिस्टेशन की शिकायत नहीं करने आये हैं सुना अपने इज़त को बचाने के चक्कर में परिवार ने अपनी बेटे को खो दिया यहां ये बारदात सबक है उन सब के लिए जो इज़त को दर्द से बड़ा समझते हैं क्योंकि अगर जख्म वक्त रहते ना दिखाया जाए तो वो नासूर बन जाता है